Hello everyone, welcome to Nishant eAcademy. बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट थे कि सर DRDO Security Assistant में हम क्या पढ़ें, कौन-कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि DRDO Security Assistant exam का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो कि drdo ceptam 10 admin and allied के अंदर एक पोस्ट है, तो आप क्या-क्या पढ़ें ताकि जिसके कारण आपके मार्क्स जो हैं अच्छे आएँ। तो इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि आप क्या पढ़ोगे इस DRDO Security Assistant के लिए ताकि आपका पेपर बहुत अच्छा हो। सो, पहले तो कुछ बेसिक चीज़ें सभी को पता है कि 75 क्वेश्चंस आने वाले हैं, इसमें 75 मार्क्स का होगा ये, एक घंटा आपको टाइम दिया जाएगा और चार सब्जेक्ट्स यहाँ पे पूछे जाएंगे। एक क्वांट का सिलेबस है, क्वांट पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस होंगे और फिर जनरल इंग्लिश होगा। अब कैसे क्वेश्चंस आएंगे तो बहुत सिंपल सा पैटर्न होगा इसका। आपको रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड इन दोनों का मिलाकर के आपको 25 क्वेश्चंस के अराउंड देखने को मिलेगा। एग्जैक्टली नहीं कहा जा सकता, थोड़ा सा अप डाउन होगा, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्टली डिफाइन नहीं करा गया है अभी तक डीआरडीओ के द्वारा। जनरल अवेयरनेस के आपको 25 के अराउंड क्वेश्चंस दिखेंगे और जनरल इंग्लिश के आपको 25 के अराउंड अराउंड दिखेंगे। तो आप ऐसे एज्यूम कर सकते हो, बाकी 19-20 होगा, पर पढ़ना आपको सारी चीजें हैं, जो भी आए, ज्यादा आए कम आए कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपका प्रिपरेशन अच्छे से हुआ है, सारे टॉपिक्स अगर आपने Cover किए हुए हैं, तो चाहे जैसे भी होगा आप अच्छा करके आओगे, ठीक है। सो, यहाँ पे टॉपिक्स मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये सारे, ये जो पोस्ट है जहाँ पे मैंने सारे टॉपिक्स अच्छे से मेंशन करे हुए हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन दोनों जगहों पे पिन करा हुआ मिल जाएगा, आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोलना, मैं टेलीग्राम में आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो DRDO Security Assistant के क्वांट के अंदर यानी कि मैथ्स के अंदर आपको कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं, जिसमें से स्टार्टिंग में percentage, ratio and proportion, profit, loss and discount, simple interest, compound interest, time and work, work and wages, pipe and cistern, speed and distance, relative speed, boat and stream, train, problem on age, partnership, average, यहां तक तो पढ़ना ही है। अलजेब्रा के क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे आपको, मेंसुरेशन भी दिख सकता है और ज्योमेट्री भी दिखेगा। मतलब इतने टॉपिक कंफर्म है कि आपको करने हैं, ठीक है, आप स्किप नहीं कर सकते हो इतने टॉपिक्स को। नेक्स्ट जो है वो रीजनिंग का टॉपिक है। रीजनिंग का सिलेबस यहाँ पे आपको मेंशन करा हुआ है, coding and decoding, analogy, classification, alphabet test, word formation, sitting arrangement, direction and distance, number ranking, timing, sequence, puzzle, number series, inserting the missing character, problems on age based on age, blood relation, clock and calendar, mathematical operations, स्टेटमेंट एंड एजम्पशन के क्वेश्चंस होंगे, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन के क्वेश्चंस हो सकते हैं, water image, paper folding and cutting and cube and dice. अब बोलोगे सर इतने सारे टॉपिक्स हो गए हैं क्वांट में और इतने सारे टॉपिक्स हो गए हैं रीजनिंग में, तो दोनों का मिला करके ही आई थिंक 75 क्वेश्चन क्रॉस हो जाएगा, है ना, हर एक टॉपिक को ले लिया जाए तो। तो ऐसा नहीं होगा। अब सारे टॉपिक्स यहाँ पे मेंशन है, इसमें से कुछ टॉपिक्स वो पिक करेगा और फिर वहां से क्वेश्चंस बनेंगे। तो पढ़ना तो आपको सारा पड़ेगा, आप स्किप नहीं कर सकते हो। यहाँ पे सारी चीजें पढ़ोगे, आप जानते नहीं हो ना कि कहाँ से होगा क्वेश्चन। हो सकता है कि परसेंटेज की जगह पे आपको रेशियो एंड प्रोपोर्शन के ही क्वेश्चन मिल जाए, स्पीड एंड डिस्टेंस के जगह पे कोई और टॉपिक मिल जाए, लेकिन आपको पढ़ना सारा है, ठीक है। अब क्या आएगा वो डिपेंड करता है एग्जामिनर पे, क्या वो देता है, लेकिन हमें सारी चीजें पढ़नी है। नेक्स्ट है मेरा जो इंग्लिश का सिलेबस। इंग्लिश के अंदर जो है दो पार्ट्स में सिलेबस डिवाइड होगा, एक वोकैबुलरी का सेक्शन है और दूसरा ग्रामर का सेक्शन। तो यहाँ पे सारी चीजें मैंने बता दी हैं आपको, आपको दिक्कत नहीं होगी, इन्हीं सारे टॉपिक्स को आपको प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट जो है वो है जीएस का सिलेबस या जनरल अवेयरनेस का सिलेबस। यहाँ हिस्ट्री के सारे टॉपिक मेंशन करे हुए हैं, इंडियन पॉलिटी के सारे टॉपिक मेंशन करे हुए हैं, उसके बाद आपको ज्योग्राफी के सारे टॉपिक्स मेंशन करे हुए हैं, जनरल साइंस के सारे टॉपिक मेंशन करे हुए हैं, देन करंट अफेयर्स के अंदर आपको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। अब ये ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आ रहा है सर डिफिकल्टी लेवल नहीं होगी, उन्हें किस लेवल का प्रिपरेशन करना है। तो ये क्लास ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम है, तो अगर आपने सी एच एस एल का पहले प्रिपरेशन किया हुआ है तो आपको सी एच एस एल का क्या स्टैंडर्ड है आपको पता होगा, S S C C H S L का, तो आपको उसी लेवल का प्रिपरेशन करना है। एम टी एस या सी एच एस एल लेवल का ही आपको मेंटेन करके चलिएगा कि यहीं तक हम मुझे अपने आप को मेंटेन करना है, बहुत ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चंस में नहीं जाना है, नहीं उलझना है, क्योंकि उतने ज़्यादा टफ क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं पूछे जाएंगे। अब चूंकि वैरायटी ज़्यादा है तो डिफिकल्टी लेवल जो है थोड़ा सा डाउन ही मिलेगा आपको, ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि समय देखो 60 मिनट में 75 क्वेश्चंस करने हैं, तो ये अपने आप में एक चैलेंज बन गया, ठीक है। अगर आपको फुल पैकेज चाहिए तो Nishant eAcademy App पर फुल पैकेज अवेलेबल है इस पोस्ट के लिए, जहां पे 500 रुपीज प्लस 13.14 जीएसटी है, ठीक है। सो 500 में आपको सारे कोर्सेज करवाए जा रहे हैं। If you are interested then you can check the description. Now अब यहाँ पे जो है आप ये ध्यान रखना कि अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस चाहिए Security Assistant पर बेस्ड कि किस तरीके के क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो एग्जैक्टली Security Assistant का पेपर नहीं अवेलेबल है, लेकिन मैं आपको एक मॉडल सैंपल पेपर दे सकता हूं जिसके थ्रू आपको समझ में आ जाएगा कि क्या पैटर्न होगा, क्या डिफिकल्टी लेवल होगी, मैं आपको क्लियर कर दूंगा। अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। सो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, लिंक पे क्लिक करिए, आप पोस्ट के थ्रू जो है आप सारी चीजें समझ लीजिए क्या है क्या नहीं। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.